नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से Study Mentor पर स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Hindi literature as a optional के बारे में, जो कि UPSC के एग्जामिनेशन और BPSC आप दे रहे हैं या UPPSC दे रहे हैं, हर एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से Hindi literature कैसा ऑप्शनल है। और हम विशेष संदर्भ में BPSC के बात करेंगे, क्योंकि मैंने 56 से 59 का मेंस दिया है, तो BPSC का मुझे ज़्यादा स्पेशलाइजेशन है, तो मैं इस क्षेत्र पे थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करूंगा और आगामी BPSC एग्जामिनेशन भी होने वाला है तो उस पर मैं ज़्यादा बात करूंगा, ठीक है। तो इन सबसे पहले जो है हम पहले तो देखेंगे कि एक एक विषय के रूप में आ, Hindi literature कैसा विषय है, सिलेबस कैसा है, अपडेट की क्या स्थिति है और मार्किंग पैटर्न कैसा होता है, इन सब एस्पेक्ट से हम बात करेंगे। उसके बाद जो है कोचिंग कौन सी लेनी चाहिए, कौन सी कोचिंग ठीक है, नोट्स किसके ठीक हैं, और जो है सिनॉप्सिस वगैरह या नोट्स जो आप बनाते हैं वो कैसे बनाना है। इसके अलावा जो है राइटिंग स्किल कैसी होनी चाहिए या अदर थिंग्स जो जो महत्वपूर्ण बातें हैं वो पाँच छः चीज़ों पे हम बात करने वाले हैं, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले कि ऑप्शनल एज ए ऑप्शनल जो है कैसा है Hindi literature, और अगर हम ये ऑप्शनल लेते हैं तो हमें कैसा लगता है, ठीक है, कि हमें कैसा रहेगा, ये टफ वर्ड है, आसान है। तो मैं सबसे पहले कहूँगा कि ये काफ़ी बेहतरीन ऑप्शनल है। अगर आप विकल्प अगर आपके पास दो तीन है, अगर उनमें से चुनना है तो, और अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो Hindi literature से अच्छा कोई ऑप्शनल हो ही नहीं सकता है, क्योंकि अदर जो बेहतरीन विकल्प है जैसे फ़िलॉसफी भी ठीक है हिंदी मीडियम में, लेकिन फ़िलॉसफी के साथ है कि वो अप एंड डाउन का ट्रेंड रहता है फ़िलॉसफी के साथ, ठीक है। अगर फ़िलॉसफी की बात करें तो इसका किसी साल अप करता है, किसी साल डाउन हो जाता है। हिस्ट्री भी सही है, हिस्ट्री की भी मार्किंग पैटर्न अच्छी है, लेकिन गारंटी नहीं है, इसमें आप बहुत अच्छे मार्क्स भी ला सकते हैं, बहुत ख़राब मार्क्स भी आ सकता है। दूसरी बात कि हिस्ट्री का सिलेबस बहुत ज़्यादा लंबा है, बहुत बड़ा सिलेबस है, और हिंदी से रिलेटेड है, एसोसिएटेड है, चीज़ें काफ़ी मिलती जुलती है। तो हिंदी आप अगर हिस्ट्री आप पढ़ ले रहे हैं तो हिस्ट्री से लगभग रखिए आपकी थर्टी परसेंट केवल सिलेबस होगा Hindi literature का, काफ़ी छोटा सिलेबस है उसकी तुलना में। तो अभी तीन ऑप्शनल जो है हिंदी मीडियम में अच्छी मानी जाती हैं अगर आप सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं तो फिलोसफी, हिस्ट्री और हिंदी। ज्योग्राफी भी ठीक है लेकिन बहुत उसमें अप डाउन होता है, लेकिन अगर इनमें चुनना हो तो I think Hindi is the best one. आप आप निश्चित तौर पे जो है हिंदी के साथ जाए, इसका सिलेबस अन्य की तुलना में काफ़ी छोटा है, ठीक है। दूसरी बात कि इसमें अपडेट की समस्या नहीं है, इसको अपडेट नहीं करना है। जो एक बार चीज़ें पढ़ ली अपने क्लास में, जो नोट्स में पढ़ लिया वही रहेगा हमेशा, इसमें कोई अपग्रेडेशन की ज़रूरत नहीं होती है।
मार्किंग भी हमेशा सॉफ्ट चलती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए आगे हम बढ़ेंगे। इससे पहले जो नए मित्र हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, या नीचे सब्सक्राइब का बटन होगा उसे आप टिक कर दें। और जो है आप चाहें तो हमारे BPSC Mentor ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जो कि बीपीएससी के प्रिपरेशन से रिलेटेड ग्रुप है, BPSC Mentor ग्रुप। नीचे मैंने उसका लिंक दे दिया है, आप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। अब हम आते हैं कि जो कोचिंग क्लासेस हैं इसके लिए कौन-कौन सा हमारे पास बेहतर विकल्प हैं। अगर हम पटना में हैं या दिल्ली में हैं तो हमारे पास कौन-कौन से बेहतर विकल्प हो सकते हैं, ठीक है। हिंदी में बेसिकली दो टीचर्स की नोट्स सबसे अच्छी मानी जाती है। एक बलराम तिवारी सर की, जो कि पटना में पढ़ाते हैं, जो कि हिंदी के लगभग सभी टीचरों के गुरु माने जाते हैं। ये बहुत पुराने टीचर हैं, अब अभी काफ़ी बुजुर्ग हो गए हैं, पटना यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर भी रहे हैं। तो अधिकांश टीचर जो आपको दिल्ली में पढ़ाते हैं या पटना में या इलाहाबाद में हिंदी पढ़ाते हैं, तो अधिकांश जो है इनसे, इनके नोट्स को या इनसे संपर्क में रहे हैं ज़्यादातर, जहाँ तक मैं जानता हूँ। मैं नाम नहीं रखूँगा पर्सनली, यहाँ पे नाम रखना ठीक नहीं होगा। और वर्तमान में अभी बलराम तिवारी सर नहीं पढ़ाते हैं, ठीक है, अब नहीं पढ़ा रहे हैं। इनके नोट्स आपको फोटोकॉपी मिल जाएंगे, लेकिन वो पुराने पैटर्न के पैटर्न के नोट्स हैं। अब जो एग्ज़ाम हो रहे हैं उसमें मार्क मार्क्स तो एक तो कम कर दिया गया है स्पेशली UPSC में, और दूसरी बात कि BPSC में भी इस साल से कम कर दिया गया। और दूसरी बात कि क्वेश्चन छोटे आ रहे हैं, और छोटे आने का मतलब है कि आपको कंसाइज लिखना पड़ेगा, और सर का नोट्स काफ़ी डिटेल में है, क्योंकि उस समय जो है चार पांच क्वेश्चन लिखने होते थे आईएएस के एग्ज़ाम में या स्टेट पीसीएस के एग्ज़ाम्स में भी, तो उस समय के लिए बहुत ज़्यादा प्रासंगिक था सर का नोट्स। अब जो है थोड़ा सी इसकी थोड़ी इसकी प्रासंगिकता जो है कम हो गई है, क्योंकि अब एग्ज़ाम पैटर्न चेंज हो गया। तो दृष्टि जो दिल्ली की इंस्टीट्यूट है, Hindi Literature भी पढ़ाती है, विकास सर पढ़ाते हैं, तो ये काफ़ी अच्छी इंस्टीट्यूट है, काफ़ी बेहतरीन इनकी नोट्स है, वर्तमान पैटर्न के अनुसार सबसे बेस्ट है इसकी नोट्स। मुखर्जी नगर में और भी टीचर पढ़ाते हैं, और जो है मैं यही सजेस्ट करूंगा कि अगर आपको पढ़ना है तो आप दृष्टि के पास ही जाइए। दूसरे टीचर के पास जो है अगर आपको दृष्टि में वीडियो क्लासेज है, और, और वीडियो क्लासेज है तो ये मत समझिए कि केवल वीडियो रहती है। वीडियो के बाद जो है वहाँ पे एक सर बैठते हैं जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं, प्रमोद द्विवेदी नाम है सर का, हाँ प्रमोद द्विवेदी ही शायद नाम है, तो वो बैठते हैं। और जब मैं मेंस दे रहा था उन्होंने मुझे काफ़ी सहायता प्रदान की थी, मैं बार बार आंसर लिख कर उनसे चेक कराता भी था, तो काफ़ी कोऑपरेटिव हैं और कोई दिक्कत नहीं होती है, ठीक है। अगर फिर भी अगर आप मान लीजिए कि दृष्टि में नहीं ज्वाइन करना चाहते हैं किसी कारणवश, तो मैं कहूँगा कि आप संवाद में जाइए, संवाद में कुमार अजय सर पढ़ाते हैं, कुमार अजय, ठीक है, ये भी ठीक है, इनसे भी पढ़ सकते हैं आप। इस दोनों इन दोनों के अलावा किसी के पास मत जाइएगा, सब ऐसे ही दुकान खोल के बैठे हैं और अपनी जो मेंटलिटी है, जो लेफ्टिस्ट विचारधारा है या जो भी उनकी विचारधारा है, वो आप पे थोपेंगे। जैसे वहाँ पे मुखर्जी नगर में आप जाएंगे तो एक टीचर हैं जो कि एक नामी संस्थान में, जो जीएस की संस्थान है, उसमें पढ़ाते हैं, तो वो ज़बरदस्ती जो है आप पे अपनी विचारधारा, जो उनकी विचारधारा है लेफ्टिस्ट या जो भी कहिए, तो वो विचारधारा आप पे थोपेंगे। अब उससे होगा क्या कि अगर आप एग्जामिनेशन में किसी विशेष विचारधारा से प्रेरित अगर आंसर लिखते हैं तो हो सकता है कि आपका मार्किंग जो है बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाए। तो ऐसे टीचर के पास गलती से भी ना जाए पढ़ने, क्योंकि फिर आपको पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। वो लालच देते हैं, कम पैसे में पढ़ाते हैं, लेकिन पढ़ने आप चले गए तो आपका समझिए समय और पैसा दोनों ख़राब होता है। ये मेरा व्यक्तिगत अनुभव है, ठीक है। तो दृष्टि या संवाद, इसके अलावा किसी के पास ना जाए, सब बस ऐसे ही दुकान खोल के बैठे हैं, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं कि जो नोट्स है, सिनॉप्सिस है, वो कैसे बनाना चाहिए और राइटिंग स्किल क्या होना चाहिए, ठीक है। अब मैं इसके लिए जो है पहले चलता हूँ बीपीएससी का सिलेबस हम देखते हैं, उसके बाद जो है हम उसके राइटिंग स्किल पर भी बात करेंगे। ये बिहार पीसीएस का सिलेबस है जो Hindi Literature के मेंस का है। तो इसमें आप देखिए कि UPPSC से कुछ चेंजेज है, जैसे इसमें मैथिली वगैरह को थोड़ा प्रभाव जोड़ा गया है, या आपको थोड़ी पढ़कर जानी चाहिए क्योंकि हो सकता है वैसा क्वेश्चन आए। सेक्शन टू में काफ़ी ज़्यादा चेंजेज है, सेक्शन वन में बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है, पर लगभग सेम है UPPSC के एकदम लगभग सेम है, मिलता जुलता। अब सेक्शन टू में कुछ चेंजेज है, जैसे यहाँ पे आप देखिए कि सेक्शन टू में इन्होंने ये भारतेंदु हरिश्चंद्र की अंधेर नगरी रखा है, जबकि UPPSC में जो है भारत दुर्दशा है, तो ये अलग है। दूसरी चीज़ की कामायनी में भी जो सर्ग है इसमें थोड़ा सा अंतर है UPPSC और बीपीएससी में, उन्होंने अपडेट नहीं किया है। तीसरी चीज़ की चंद्रगुप्त पढ़ना है बीपीएससी में, जबकि UPPSC में स्कंदगुप्त है, ये एक अल, अलग आ जाता है। अगली चीज़ है कि सरोज स्मृति, ये अलग है क्योंकि बीपीएससी में सरोज स्मृति है लेकिन UPPSC में नहीं है। ये राम की शक्ति पूजा दोनों जगह है, UPPSC में भी है, बीपीएससी में भी है। अज्ञेय की शेखर एक जीवनी, ये UPPSC में नहीं है। ये दोनों पार्ट पढ़ना है जो कि बहुत डिटेल में बहुत ज़्यादा लेंदी जो है एक नोवेल है और ये एक व्यक्ति के अनुभव पे आधारित है। बहुत अच्छी नोवेल है, निसंदेह बहुत अच्छी नोवेल है, लेकिन इसे पढ़ने में काफ़ी ज़्यादा समय लगेगा। मैंने इसे स्किप कर दिया था, मैंने इसे बिल्कुल नहीं पढ़ा था क्योंकि मैं सोच के चला था कि दूसरे एक क्वेश्चन के लिए मैं ये पूरा दो दो नोवेल नहीं पढ़ूंगा और इतने क्वेश्चंस को मैं सोल्व नहीं करूंगा, तो मैंने इसे स्किप कर दिया था।
आप इसको स्किप कर सकते हैं, बाकी सारी चीज़ें अगर कर लेते हैं तो इसको स्किप कर सकते हैं, क्योंकि ये एक तरफ है, बाकी सारी चीज़ों में अन्य चीज़ें एक तरफ है। इतनी बड़ी नोवेल है, दोनों जो है लगभग चार चार सौ तीन तीन सौ पेज की जो है पूरी कहानी है, दो उपन्यास है, तो आप देख लीजिएगा जैसे आपको ठीक लगे। ये इसमें जो है चांद का मुँह टेढ़ा है में से केवल अंधेरे में पढ़ना है, ये भी बहुत अच्छी रचना है और थोड़ी सी जो है दार्शनिक पे, दार्शनिकता पे, प्रतीकात्मकता पे ज़्यादा है, तो ये भी UPSC से अलग है। इसके अलावा जो है यहाँ पे थोड़ा सा कुछ चीज़ें अलग है। ये दोहा पद जो है दो दो सौ कर दिया है इन्होंने, UPSC में सौ सौ पद हैं, तो कुछ कुछ चीज़ें जो है डिफ्रेंशिएट हैं, जो मैंने आपको अभी बता दिया है, पाँच छः चीज़ें अलग अलग हैं। अंधेर नगरी बहुत छोटी जो है नाटक है, काफ़ी छोटी है, ये आप मान के चलिए आधे घंटे में पढ़ लेंगे। गोदान वगैरह थोड़ा सा पढ़ने में टाइम लगेगा आपको, गोदान पढ़ना ही पड़ेगा आपको। मानसरोवर भी कहानी है, तो ये सब तो आप आराम से पढ़ लेंगे, इसमें कोई विशेष दिक्कत आपको नहीं होगी। ठीक है, ठीक है। अब हम अगला जो पार्ट करेंगे, इसके पार्ट टू में जो है हम देखेंगे कि जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है उसकी आंसर राइटिंग स्किल वगैरह कैसी है और हमें उसमें कैसे जो है उस पर काम करना चाहिए। ठीक है, मिलते हैं फिर आपसे अगली वीडियो में। ठीक है, नमस्कार।